आज का हमारा टॉपिक है Call of Duty Error जब हम Call of Duty इंस्टॉल कर देते हैं तो उसके बाद जब हम अपना गेम प्ले करते हैं तो यह Error आती है Please Insert the Correct CD DVD Room यह देखे हमारा इंस्टॉलेशन के बाद में शॉटकट बन जाता है डेस्टॉप पे जब इस शॉटकट को हम क्लिक करेंगे तब वो Error आती है यह देखे यह हमारी Error आ गई Please Insert Correct CD DVD Room अब हमें क्या करना है अपने उस फोल्डर में जाना है जहां हमारा Call of Duty हमने जो इंस्टॉल किया था वो फोल्डर जहां हमारा Call of Duty डाउनलोड किया हुआ जहां से हमने इंस्टॉल किया था हमारी Setup File है वहां C Drive में नहीं जाना है जहां इंस्टॉल हुआ है वहां नहीं जो हमारा Root Folder है वहां जाना है आपको यहां दिखेगा आपको यह Setup है जिस Setup पे आपने क्लिक करके इंस्टॉल किया था ठीक है यह हमारी Main जो हमारा ISO File है और उसको हमने Extract करके यह Folder बनाया था ठीक है यह सारा हमारा Folder है इस Main Folder के अंदर जाना है आपको और Search करना है COD2 लिखो हां तो जैसे Search करेंगे आपको सबसे उपर ही Option आजाएगा Single Player का COD2 का इसको आप Copy कर लो और आपको जाना है C Drive में जहां आपका Game इंस्टॉल हुआ है C Drive हमारे जाज़तार वहीं पे होता है वहां जाना है तो आप वहां से Right Click करके और सीधा आप जा सकते हैं C Drive में Open File Location करके यह आगे हम Add-ons है इसके अंदर हमारा Call of Duty है C Drive जहां इंस्टॉल हुआ है यहां उसको पेस्ट कर देते हैं रिप्लेस कर दीए वहां पे पहले से एक फाइल पड़ी होगी वो इसे रिप्लेस कर देगा तस इट यह हो गया अब आप प्ले करें आप आराम से गेम को आपका Game प्ले हो जाएगा नो इशू यह देखिए आपका Game प्ले हो गया Enjoy करिए तो Friends कैसा लगा हमारा वीडियो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें शेयर करें सोसल मीडिया पर अपने Friends में टेक करें लाइक करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद See you in next video Bye Bye